बाइ स्टेबल माल्टी वाइबरेटर के पास दो इस्टेबल स्टेट होता है वो दो इस्टेबल स्टेट कौन कौन से होते हैं इस वीडियो में आप धीरे धीरे समझ जाएंगे ये जो circuit आपको दिख रहा है ये बाई stable multi vibrator का है इस circuit में देखें दो NPN transistor लगे हैं एक तो ये पहला वाला transistor है जो की Q1 है और ये जो दूसरा वाला NPN transistor है ये Q2 है पहला वाला transistor है इसका ये जो collector वाला side है ये एक RC parallel network से होते हुए दूसरे वाले transistor के base के साथ जुड़ा है और वहीं जो दूसरा वाला transistor Q2 है इसका ये जो collector वाला side है यह भी एक दूसरे RC parallel network से होते हुए पहले वाले transistor के base के साथ जुड़ा है और जो C1 कपिस्टर दिख रहा है और ये C2 जो की कपिस्टर है इन दोनों का जो काम होता है यहां पर वो यह है कि यह square wave का हाई frequency component होता है उसे pass कर देता है उससे यह होता है कि जो output में waveform मिलेगा उसमें distortion नहीं होगा बस यहीं इसका काम होता है कि I are a god of transistor कु उन है इसका जो बेस है वो एक राजिस्टेंस आर फाइब से होते हुए एक भी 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 बैटरी से जो़्ड़ा है वह है यह जो ट्राजिस्टर कि अक्यों टू है इसका यो बेस है या कि इसह बैटरी के साज़ा है और यह जो कपिस्टर C3 दिख रहा है यहां से हम अपलाई कर सकते हैं या अपलाई करेंगे आके चलके निगेटिव ट्रिगरिंग पल्स उसी तरह से यहां भी हम अपलाई करेंगे निगेटिव ट्रिगरिंग पल्स ये जो पहला वाला ट्रांजिस्टर है इसका जो बेस है जो की होता है P-side ये बैटरी के से जुड़ा है तो ये हायर पोटेंसियल में में होगा और is अउमिटर होता है जो एनजाइड होता है यए लो़र पोटेंशियल होगा क्योंकि निगेटिव टैर्मिनल से पॉड़ेगा बेत्री के तो यह फ़ारवर्ड बास में होगा एसका भी जो बेस है वो प्राइट्ट्व से जुड़े जुड़ेगा जो कि फीचाइड हो का यह हार पोटेंशेल में होगा तो यह भी फारवड वास में होगा तो जब यहां से स्विच को और किया जाता है तो यह जो प्लास भी कोशिस तो कर रहा है कि दोनों को कंडक्टिंग स्टेट में लाया जाए लेकिन दोनों ट्रांजिस्टर का जो डोपिंग लेबल है वो अलग अलग है दोनों ही NPN ट्रांजिस्टर है ठीक है लेकिन दोनों का डोपिंग लेबल अलग अलग है तो हम यह मान के चल रहे हैं आगे ये पहला वाल ट्रांजिस्टर है ये आभी on state में है शुरुगात में और ये दूसरा वाल ट्रांजिस्टर k minutu है ये आप है अगर ऐसा है तो हम इस पहले वाल ट्रांजिस्टर के कलेक्टर को और echo को साड कर सकते हैं तो हमने इसे साट कर दिया इस समय इन दोनों के बीट का जो पोटेंशियल डिफरेंस होगा या कहें जो यहां पे हमें आउटपुट में वोल्टेज मिलेगा वो मिलेगा जीरो वोल्ट चुकि यह साट हो गया है और यहां पर देखें यह आफ है तो हम इसका यह जो कलेक्टर होगा और यह जो एमिटर होगा इससे डिसकनेक्ट कर देंगे और इस समय यहां पे जो कलेक्टर करेंट आई-सी है वो जीरो हो गया है तो यहां पे जको व्ब्लटेज ड्राफ होगा रजिस्टर आरके क्रास आई-सी इंटू R4 ये भी 0 होगा 0 volt drop होगा तो यहाँ पे जब voltage drop ही नहीं होगा यह प्लस VCC इस resistance R4 के एकरास तो जो हमें output में voltage मिलेगा पूरा का पूरा मिलेगा तो हमें output में voltage मिला हो मिला है प्लास भी सी सी यह रहा उट्पुट में वोल्टेज इस समय यह इसी स्टेट में हमेशा रहेगा यह अभी ट्रांजिस्टर की वन आन है ट्रांजिस्टर क्यू टू आफ है तो यह इसी स्टेट में हमेशा रहेगा अगर इसे ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो अगर इसे off state में लाना है और दूसरे transistor q2 को on state में लाना है तो हमें यहाँसे apply करना होगा negative triggering pulse तो हमने माना कि यह जो pulse है यह कुछ इस तरह से यह negative triggering pulse है यह जो pulse होगा इसका जो negative terminal होगा उसे हम connect करेंगे इस base के जो की P side होता है और जो इस pulse का जो positive terminal होगा उसे connect करेंगे इस emitter के जो की inside होता है ऐसा करने से होगा यह और यहां हम यह मान के चलेंगे चलिए यहां मान ले रहें किसका जो peak value है वह माइनस भी एम यह जो भी एम होगा उसे भी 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 से ज्यादा होना होगा यह भी भी यह कोशिस तो करेंगा इसे forward bias में रख बना के रखें ताकि यह जो transistor keyword है यह on state में रहें लेकिन जब यहां से हम negative triggering pulse apply करेंगे यह वाला यह ज्यादा होगा भी यह तो यह क्या चाहता है यह चाहता है कि इसे reverse bias में बना के रखें तो यह negative triggering pulse इसके effect को तोड़ देगा काट देगा तो यह जो transistor keyword है यह reverse bias में आ जाएगा इस negative triggering pulse के apply करने से यह जो base और emitter होगा इस transistor keyword का base two meter junction जो होगा यह reverse bias में हो जाएगा जब यह reverse bias में होगा तो यह off state में चला जाएगा तो अभी यह off हो जाएगा यह हो गया आफ अगर यह off है तो हम इसका यह collector है और यह emitter है इसे disconnect कर सकते हैं तो हमने इसे disconnect कर दिया जब disconnect होगा तो यहाँ पर जो IC है collector current यह 0 हो जाएगा तो यहाँ पर जो resistance R1 है इसके एक क्रास voltage drop जो होगा IC into R1 यह भी 0 होगा तो पूरा voltage यह जो प्लास VCC है यह हमें यहाँ पर मिलेगा output में voltage output में मिलेगा तो जो output में मिला हमें वो मिला है प्लास VCC इन दोन टर्मिनल के बीच का जो voltage है potential difference वो है प्लास VCC यह positive होता है और यह negative होता है यही प्लास VCC यह apply होगा दूसरा वाल जो transistor है Q2 उसके base के साथ और यह जो negative वाला होगा यह apply होगा इसके emitter के साथ ऐसा होने से होगा यह की जो यह प्लास VCC है यह इसे forward वाइस में बना के रखने का कोशिश करेगा और यह already already एक battery से जुड़ा है plus BB यह भी इसे forward वाइस में बना करके रखने का कोशिश करेगा तो दोनों मिल करके दोनों मिल करके भी CC और भी BB यह दोनों मिल करके इसे forward वाइस में बनाएगा इस ट्रांजिस्टर जो Q2 है इसका जो base और emitter होगा इसे forward वाइस में बना कर रखेगा forward वाइस ऐसा करेगा तो यह on state में चला जाएगा अब यह आफ नहीं रहेगा तो जब यह on state में जाएगा तो हम इसका यह जो collector वाला side है और यह जो emitter वाला side है इसे connect कर सकते हैं और connect करने बाद हमसे sort भी कर सकते हैं तो हमने इसे कर दिया कुछ इस तरह से sort और यह अभी जो है यह on state में चला गया है अब देखें जो output में voltage मिलेगा वो हमें कितना मिलेगा वो मिलेगा 0 volt 0 volt मिलेगा क्योंकि यह sort हो गया है अब अगर इस समय भी इसे ऐसे ही छोड़ दिया जाए तो अब यह हमेशा ही आफ स्टेट में रहेगा transistor की 1 और यह जो transistor की 2 है यह on state में रहेगा अब फिर से अगर इसे off state में लाना है और इसे on state में लाना है तो हमें यहाँ जो कपिस्टल सी फोर दिख रहा है यहां से हमें अपलाई करना पढ़ेगा फिर से निगेटीव टिर्गरिंग पल्स तो हमने माना कि यह जो पल्स होगा यह है निगेटीव टिर इकरिंग पल्स इसका जो पीक बाईलू होगा हमने माना वो है – Vm तो यह जो भी-एम होगा इससे जाधा होगा तो फिर क्या करेगा ये इसके एफिक्ट को काड देगा जैसे इस केस में काटा था तो ये काड देगा बले ये कोशिस्ट करेगा इसे फारवर बास में बना के रखे और जो ट्र ट्रिगरिंग पर सप्लाई किया जाएगा उससे होगा यह कि यह आफ इस्टेट में चला जाएगा क्योंकि यह निगेटिव ट्रिगरिंग पल्स यहां कोशिस कर रहा है रिवर्स बाइस में बना के रखें और चुकि इसका जो पीक वैलू है भी यह मौ इससे ज्यादा है तो हमने इसका श्राएं ज्याद्य करेंगे तो हमने सरक नेक्ट कर दिया और जाब build कार दिया इस समय इस समय जो हमें आउपुट में वोल्टेज मिले गा फिर से फिर, मिले गा हमें और यह समय हो गया है यह फिर से के आफ क्या कि इस समय शाभाइ कि यहां पहAUL definitely मिल रहा है थो मिल रहा है फ्लस टी सृ फ़िटि की इन दोनों टार्मिनल के बीच होगा हैं और यही प्लाइब आप लाइब हो गाइज ट्रांजिस्टर की वन के अ बेस में और मीटर में चुक्ड प्लस होता है और यह माइनस होता है तो यही voltage plus VCC apply होगा यहां transistor Q1 के base और emitter में VBB यह कोशिस कर रहा है इसे forward बाइस में बना के रखें और यह plus VCC जो होगा वह अभी कोशिस करेगा इसे forward बाइस में बना के रखें तो दोनों मिल करके VCC और VBB यह दोनों मिल करके इस transistor Q1 को लाएगा forward बाइस में ऐसा लाएगा तो यह जो transistor Q1 है अब यह on state में आ जाएगा फिर से तो फिर से यह आ जाएगा on state में जब यह on state में आएगा तो हम इसका यह जो collector है और यह जो emitter है हम इसे sort कर सकते हैं और इस समय जो हमें output में voltage मिलेगा फिर से वो मिलेगा 0 volt तो यह रहा इसका complete working इस by stable multivibrator का अगर मैं इसे output voltage को यहां graph में represent करना चाहूँ तो मैं इसे करके दिखा दे रहा हूँ आपको तो हमने माना कि यह जो axis है यह represent कर रहा है output voltage को और यह जो axis है यह represent कर रहा है time को तो यह represent किया है time को और शुरुवात में हमें मिला था output voltage जब यह ट्रांजिस्सऩर आप था तब हमें मिल था आउर्पुट में वुल्टज प्लस पी सी सी तो यह जो बोल्टिज है हमने माना कि यह पर यह प्लस पी सीसी को रुडरлекजन कर रहा है तो इतनी देर तक हमें मिला प्लास पी सीसी और फिर यह आया था on state में उस समय जो हमें outप़्ोट में वल्टेज मिला था जीरो तो कुछ दिर तक हमें मिला यह और फिर जब यई off state में आया था हमें फिर से मिलने लगा प्लास पी огुंद आक effectivement देखें, इसके पास दो state होता है और उन दोनों state को change करने के लिए हमें हर बार हमें हर बार negative triggering pulse apply करना होता है जब ये transistor Q1 on रहेगा और ये off रहेगा तो हमें इसके state को बदलने के लिए इन दोनों को हमें यहां से apply करना पढ़ा था negative triggering pulse और ये जब ये amp मैं आया और यह जब आन में आया तो हमें फिर से अपलाई करना पड़ा था यहां से निगेटिव टिरिंग पल्स इसलिए से बाइस टेबल माल्टी वाइबरिटर कहा जाता है क्योंकि इसके पास दो स्टेट होता है